8 मार्च 2022 के एपिसोड की शुरुआत आदित्य को लोगों की जान जोखिम में डालने वाली गलत मौसम रिपोर्ट प्रसारित करने के आरोप में गिरफ़्तार किए जाने के साथ होती है। हालाँकि, आर्यन इमली को समझाने की कोशिश करता है कि उसने कभी भी उसका बदला लेने के लिए उसका इस्तेमाल नहीं किया। लेकिन वह उस पर भरोसा करने को तैयार नहीं है। बाद में, आर्यन अपना धैर्य खो देता है और इमली को उससे शादी करने के लिए मजबूर करता है। वह आदित्य के जीवन का उपयोग उसे ब्लैकमेल करने के लिए करता है। इमली के पास आदित्य की जान बचाने के लिए आर्यन से शादी करने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचा है। लेकिन ऐसी कौन सी परिस्थितियाँ हैं जो आर्यन को इमली से ज़बरदस्ती शादी करने देती हैं, जबकि वो उसके लिए अपनी भावनाओं के बारे में भी सुनिश्चित नहीं है। आदित्य से बदला लेने और शादी के लिए ब्लैकमेल करने के बारे में जानने के बाद क्या इमली कभी आर्यन पर भरोसा कर पाएगी?